आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूँ अच्छे होंगे तो आज मैं स्वया बीन्स की मोमो बनाने वाली हूँ तो चलो देखते हैं कैसे बनता है उसमें मैं थोड़ा सा ओल दूँगे और थोड़ा सा सॉप्ट अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी देकर मिंस कर लेगा है यह मेरा डोव बन चुका है देखे यह जादा हाड भी नहीं जादा सॉप्ट भी नहीं अब मैं इसको धक कर लग दूँगे ताकि यह सुख है इस सॉपीन को पहले बॉल करके उसके बाद इसका पानी निकालके निसी मिल गरां कर लूए अब मैं इसमें थोड़ा सा फॉट्चन सॉपीन ओल डाल दूँगे थिसमें और तो आड़ा थिसमें थोड़ा से फॉट्चन सॉपीन डाल दूँगे इसके बाद एक कटिल पियाच, इस इंडिया काइलिक पेस्ट, चॉंक प्रीजिन, मैं ग्राइन किया हुआ स्वाविंग, इसमें मैं थोड़ा साथ 1.5 टेबल स्पून स्वाइस, आड़ कर दूंगी, तेस्ट के लिए थोड़ा सा सॉल्ट, इस डूंगो दो हिसो में बादलो में, उससे और दूंगी, आटा चिलब के बरा करके बेल लिए, अब मैं इसके कटिंग करूंगी, कर दोड़ा कर दूंगी, आटा चिलब कर दोड़ा साथ 1.6 टेबल के लिए दूंगी, कर दोन दोषब लिए, आटा रेता है आटार, आटार, आट兩वा दूंगी, अब मैं इसमें सॉविन की स्पिलिंग को एक चम माच इसमें डाल दोगी एक की सांगुठ को डगकर जोईंक करते जाना है कि इसको उपर उठाके फिर से जॉइंट इसो उपर उठाके फिर से जॉइंट श्कुल्व इस इस है यह मेला बन्च चुक व सा ज्ट है मैंने इस पतिले में पानी ले लिया हैं उसके बाद मैं इस चानी दाल दूनी इसमें थोड़ा सा कॉर्चन सॉर्वीन ओयल इसे क्या होगा मोमो इसमें नहीं चिंगेगी अब मैं एक एक करके मोमो स्मूप देल की अब इसका गैस ओन करके हम इसको बंद्रा से 20 मिल्ट कवर कर दब जब तक मोमो बन रही है तक तक में सूप बना लेती हो यह सॉर्वीन का बॉल किया हुआ पानी था मैंने इसको नहीं पेका अब मैं इससे सूप बना लूगी इसको मैं कराई में दे लूँगे इसमें में यह नूडल्स डाल देंगे थोड़ी सी नमाख थोड़ासा ब्लैक पिपर रहासा सोय सॉस हो गया मैंने इक गयास बन कर दिया है अब मैं इसको उतार लूगे को यह वीडियो कैसा लगा लाइक करके कमेंट पर जरूर बताना थैंक यू